तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे channel all CBSE education in Hindi में। दोस्तों आज का ये वीडियो क्लास 11th के लिए होने वाला है। उनका जो हिस्ट्री का एग्ज़ाम है कल, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, जिन्हें पूरा देखे और जो है ना अच्छे से सुने क्या बोल रहा हूँ मैं, ताकि आप जो है अच्छे से जो समझ पाए। तो ये जो है ये SAMPLE PAPER है 2020 का हिस्ट्री का। तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्ज़ाम में आने की संभावना है। तो खंड ख से स्टार्ट करते हो और ये कुछ थे आपके दिशा निर्देश जो कि इन्हें पढ़ लीजिए। ये है आपके खंड ख। इसमें क्या है, दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। तो जो विकल्प दे रखे हैं आपको इनमें से चुन के आंसर देना है। तो पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले पत्थर के औजार निम्न में से किसने बनाए? तो ये आपके पास ऑप्शन है। तो सबसे पहले पत्थर के जो औजार थे वो किसने बनाए? तो उसका नाम है ऑस्ट्रेलोपिथिकस। ये आपका आंसर जो है घ है, ऑस्ट्रेलोपिथिकस। दूसरा क्वेश्चन है, नेवोनिडस कौन था? तो नेवोनिडस जो है कौन था? वो था एक स्वतंत्र बेबीलोन का अंतिम शासक। स्वतंत्र बेबीलोन का अंतिम शासक था। आंसर है आपका ग। अगला है क्वेश्चन, सोडी सोलिडस क्या था? तो सोलिडस जो है ये आपका जो आंसर होगा ये होगा क, शुद्ध सोने का सिक्का। सोलिडस जो है एक सोने का सिक्का था। अगला क्वेश्चन है चौथा, अब्बासियों ने अपनी राजधानी निम्न में से किस स्थान पर स्थापित की? जो अब्बासी थे तो उन्होंने राजधानी जो है, ये ऑप्शन दे रखे आपको, तो उनमें से बताना है कि किस स्थान पर जो है इन्होंने जो राजधानी है स्थापित की थी। तो इसका जो आंसर है आपका है ग, बगदाद। नेक्स्ट है आपका पांचवा क्वेश्चन, निम्न में से कौन निम्न में से कौन चंगेज़ खान का वंशज नहीं है? चंगेज़ खान का वंशज नहीं है। तो ये आपका जो आंसर होगा गजन खान है, ख आंसर है आपका इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका छठा, लॉर्ड एव ऐसे शब्दों शब्द से निकला था जिसका अर्थ था, जो लॉर्ड था किस कैसा कैसे शब्दों से निकला था और उसका अर्थ क्या था? तो उसका अर्थ जो है आपका है रोटी देने वाला, रोटी देने वाला, ये आंसर आपका क है। नेक्स्ट है आपका सातवां क्वेश्चन, दी पाइटा चित्र के चित्रकार निम्न में से कौन थे? जो दी पाइटा चित्र थी उसके जो चित्रकार थे, यानी चित्र किसने बनाया उसे, वो कौन था? तो उसका आंसर है आपका ख, माइकेल एन, एंजिलो, एंजिलो, माइकेल एंजिलो इसका नाम है और आंसर है आपका ख। नेक्स्ट है आपका आठवां क्वेश्चन, अमेरिका की खोज निम्न में से किसने की? तो अमेरिका की खोज तो ज़्यादातर लोगों को पता ही होगा किसने की। तो इसका आंसर जो होगा आपका जो होगा ये अमेरिका की खोज के बारे में है, ध्यान से सुनिए। इसका आंसर जो है आपका है क, कोलंबस, जिसने जो है अमेरिका की खोज की। नौवां क्वेश्चन है आपका, हार्ड टाइम्स नामक उपन्यास के लेखक निम्न में से कौन से हैं? तो हार्ड टाइम्स जो है उपन्यास जो है उसके लेखक कौन है उसमें बताना है। आंसर है आपका चार्ड चार्ल सॉरी चार्ल्स डिकन्स, ये आंसर है आपका क। नेक्स्ट है आपका दसवां क्वेश्चन, उन्नीस सौ ग्यारहवां ग्यारहवें सॉरी सॉरी उन्नीस सौ ग्यारह में मांचू साम्राज्य के अंत के पश्चात निम्न में से किसके नेतृत्व में चीन में गणतंत्र की स्थापना की गई? तो जो आपका दसवां है उसका आंसर है आपका सन यात सेन, जो कि ख है आंसर इसका। तो ये थे आपके एक एक नंबर वाले क्वेश्चन। आई होप कि आपको ये पूरे का पूरा जो है समझ आ गया होगा। अब चलते हैं हम दो नंबर वाले क्वेश्चन की तरफ। तो दो नंबर वाले क्वेश्चन जो है निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। तो क्वेश्चन ग्यारहवा है, सॉरी ये एक नंबर के ही क्वेश्चन है, अभी दो नंबर के है नहीं, एक ही नंबर का है। तो ग्यारहवा क्वेश्चन है, पृथ्वी पर मानव का दुष् प्रादुर्भाव कब हुआ? पृथ्वी पर मानव का प्रादुर्भाव कब हुआ? ग्यारहवा क्वेश्चन है ये आपका। तो ऐसा मानते हैं छप्पन लाख ईसा पूर्व जो है, हम जो अपनी बुक है उसके हिसाब से मानते हैं कि छप्पन लाख ईसा पूर्व पहले इनका जो है प्रादुर्भाव हुआ था। क्वेश्चन बारहवा बारहवा है आपका, हिजरी संवत कब से प्रारंभ हुआ? हिजरी संवत कब से प्रारंभ हुआ? तो ये जो है एनसीईआरटी की जो बुक है आपकी उसमें यही लिखा है कि 622 ईसा पूर्व में इस ये जो है प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तेरहवा, टैली क्या था? तो टैली के बारे में बताना है, टैली था क्या? तो राजा द्वारा कृषकों पर लगाया गया एक प्रत्यक्ष कर था। जो राजा थे वो जो है लोगों से कर लिया करते थे, तो उसे ही टैली कहा गया, प्रत्यक्ष कर को ही टैली कहा गया। चौदहवा क्वेश्चन है आपका, पहले छापे खाने का निर्माण किसने किया? जो पहला छापे खाना था उसका निर्माण किसने किया, उसको किसने बनाया? तो उसका आंसर जो है आपका गुटेनबर्ग ने। इसका जो आंसर है आपका गुटेनबर्ग चौदहवें का। पंद्रहवा क्वेश्चन है, औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग अंग्रेजी में सर्वप्रथम किसने किया? जो औद्योगिक क्रांति हो रही थी तो उसका जो शब्द था औद्योगिक क्रांति, तो उसका सबसे पहले जो प्रयोग था अंग्रेजी में सर्वप्रथम किसने किया? तो ये था आपका और अर्नोल्ड, ऐसी कुछ नाम है, अर्नोल्ड टाइनवी, अर्नोल्ड टाइनवी है जिसने जो है सबसे पहले इसका यूज़ किया। ये आपका जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपके जो है ये क्वेश्चन खत्म होते हैं। इनमें क्या था, आपको एक शब्द में जैसे उत्तर देना था। नेक्स्ट आपका रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, तो इसमें जो है रिक्त स्थान भरना आपको। सोलहवां क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया की प्रथम ज्ञात भाषा क्या थी? मतलब मेसोपोटामिया की प्रथम ज्ञात भाषा थी, तो रिक्त स्थान है, इसमें आपको आंसर बताना। तो इसमें क्या आएगा आंसर आपका, सुमेरी आ सकता है या आ सकता है सुमेरियन।
मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया की प्रथम ज्ञात भाषा सुमेरियन या सुमेरिया थी, सुमेरी थी, ये आंसर होगा। सत्रहवां क्वेश्चन, सत्रहवां, प्रथम सम्राट ऑगस्टस ने जो शासन 27 ईसा पूर्व में स्थापित किया उसे कहा जाता है, तो इसे जो है कहा जाता है प्रिंसिपेट, ये आपका आंसर है खाली स्थान में। अठारहवां क्वेश्चन है, मंगोलों ने राज्य के दूर दराज स्थानों में परस्पर संपर्क रखने के लिए एक पद्धति अपना रखी थी। जो मंगोल थे दूर दराज स्थानों में, यानी बहुत बहुत दूर जो स्थान होते थे वहाँ पर जो है संपर्क स्थापित करने के लिए क्या था, कुछ एक पद्धति अपनाई थी, उसे क्या कहते थे, यहाँ खाली स्थान में भरना है, तो उसका आंसर है आपका हरकारा, इसका आंसर है हरकारा। उन्नीसवां क्वेश्चन, लॉर्ड नाइट को भूमि का एक भाग देता था जिसे क्या कहा जाता था, फीफ, इसका आंसर है फीफ। बीसवां क्वेश्चन, मूल निवासी छोटे इलाके में कैद कर दिए गए थे जिन्हें क्या कहा जाता था, जो मूल निवासी थे आम व्यक्ति, छोटे इलाके में उन्हें कैद कर दिए गए थे तो उन्हें क्या कहा जाता था, उन्हें रिजर्वेशन, यही जो है इसका आंसर है रिजर्वेशंस। ये आपके थे खंड ख। नेक्स्ट है आपका खंड ग, इसमें क्या है, चार चार नंबर वाले क्वेश्चनों के आंसर है। और ये जो थे आपके, सॉरी, ये आपके खाली स्थान पूरा हो गया। इसके बाद है खंड ख, निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इनमें से किसी तीन प्रश्नों के उत्तर बताना है आपको। तो क्वेश्चन इक्कीसवां है, ऑस्ट्रेलोपिथिकस को ये नाम क्यों दिया गया, ऑस्ट्रेलोपिथिकस, ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो के बीच अंतर स्पष्ट करें। तो इन दोनों के बीच अंतर बताना है आपको, और जो ऑस्ट्रेलोपिथिकस जो है ये नाम उसे क्यों दिया गया। तो आंसर होगा आपका इसका, जो ऑस्ट्रल है अर्थात उसका मतलब है दक्षिण और यूनानी शब्द है फिथिकस, फिथिकस जिसका अर्थ क्या होता है, वानर से मिल, जिसका अर्थ वानर से मिलकर बना है। जो फिथिकस है उस, जो उसका अर्थ जो है वो किससे बना है, वानर से मिलकर बना है। इसका अर्थ क्या होता है, दक्षिण वान, दक्षिणी वानर। इसके बहुत से लक्षण जो है वानर से मिलते हैं, इसीलिए जो इन्हें दक्षिणी वा-, वानर कहा जाता है। और ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो के बीच अंतर पूछ रखा है, तो क्या है, ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो के बीच में अंतर यह होगा कि ऑस्ट्रेलोपिथिकस के मुकाबले होमो के मस्तिष्क का बड़ा आकार, यानी क्या होता था, ऑस्ट्रेलोपिथिकस का जो होता था वो जो क्या कहते हैं ये मस्तिष्क, वो जो क्या उनका छोटा होता था, लेकिन होमो का क्या होता था, बड़ा होता था। दूसरा है इसका पॉइंट कि ज़्यादा बुद्धिमान होते थे और दांत, दांत जो है उनके छोटे तथा चबड़े, चबड़े, चबड़े कम बाहर निकले हुए थे। तो जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है जो, ये सब उनकी विशेषताएं थी। क्वेश्चन बाईसवां है आपका, रोम साम्राज्य में स्त्रियों की स्थिति का वर्णन करें। तो स्त्रियों की स्थिति का वर्णन अगर किसी में भी आ जाए कि स्त्रियों की स्थिति का वर्णन करें या जो है लोगों की स्थितियों का वर्णन करें, तो आपको क्या लिखना है। उस समय की जो स्थिति थी वो बहुत ही ख़राब थी। लोग जो उस समय राजा हुआ करते थे तो राजा ऐसी जो थोपते रहते थे, कर लिया करते थे, तो ये सब लिख सकते हो आप अगर नहीं आता है आपको तो। वैसे रोम साम्राज्य में स्त्रियों की स्थिति का वर्णन करना है इसमें, तो आंसर है जो स्त्रियां होती थी उनको पिता की संपत्ति में अधिकार नहीं होता था। क्या होता था? पिता की जो संपत्ति होती थी स्त्रियों को उनमें अधिकार नहीं था, एक पॉइंट। दूसरे पॉइंट में लिख सकते हैं आप, जो स्त्रियां थी उनको तलाक भी दे देते थे आसानी से, कोई ये मुश्किल बात नहीं थी जैसे आज है मुश्किल, उसमें कुछ नहीं था, तलाक आसानी से दिया जा सकता था। तीसरा है जो पति होता था पत्नी की शादी की आयु में असमानता। जो पति, पति और पत्नी होते थे दोनों, तो उनकी आयु में क्या होती थी, असमानता, यानी बहुत बहुत आ, अंतर होता था इनकी आयु में। लड़की मान लो कि पंद्रह साल की है तो क्या हो गया, लड़का क्या होगा, तीस साल का होगा, चालीस साल का होगा, तो ये अंतर हुआ करते थे उसमें। नेक्स्ट है आपका तेईसवां क्वेश्चन, तो पुनर्जागरण सर्व सर्वप्रथम इटली में ही क्यों आरंभ हुआ? जो पुनर्जागरण था वो इटली में ही क्यों आरंभ हुआ सबसे पहले? तो इसका आंसर जो है आपका जो तेईसवां है, तुर्कों का कुस्तु कुस्तुनतुनिया पर अधिकार। जो तुर्के क्या थे उनको जो है ये कुस्तुनतुनिया पर अधिकार था, एक कारण ये लिख सकते हैं आप। दांते, पेट्रार्क जैसे इटली के महान लेखक, ये सब जो लेखक थे महान लेखक थे जो कि इटली में ही थे। और क्या लिख सकते हैं आप, यहाँ पर जो है महान कलाकार थे, जैसे क्या लिख सकते हैं आप महान कलाकार में माइकल एंजिलो, राफेल, ये जो इटली के महान कलाकार थे, तो इस कारण भी हो सका है जो है कि पुनर्जागरण सर्वप्रथम इटली में ही हुआ। और भी कुछ पॉइंट है, राजाएं हो जाएंगे, महत्वपूर्ण राजाएं, ठीक है। और अत्यधिक स्वतंत्र नगर, ऐसे नगर भी थे जो कि स्वतंत्र थे, यानी बहुत ऊंचे पद के नगर थे जो कि इटली में थे, तो इसके कारण जो है पुनर्जागरण कार्य जो है सर्वप्रथम इटली में स्थापित किए गए, आरंभ किया गया। चौबीसवां क्वेश्चन है, इंका लोगों की प्रमुख विशेषताएं बतलाइए। तो इंका जो लोग हैं वो क्या करते थे उनके बारे में बताना है आपको। तो उच्च कोटि के भवन निर्माता जो इंका लोग थे वहाँ क्या है, पहाड़ों के बीच एक ये होता था, इक्वेडोर से चिली तक अनेक सड़कें बनाई। इन्होंने क्या किया, जो सड़कें थी पहाड़ों के बीचों से बनाई उन्होंने, और कहाँ से कहाँ तक, इक्वेडोर से चिली तक अनेक सड़कें बनाई। इन्होंने खेती कैसे करी, सीढ़ी सीढ़ीदार खेती। सीढ़ीदार खेती आपने सुना ही होगा, वो जो है ये खेती करते थे। और ये उगाते क्या थे खास, तो ये इनका जो मक्का व आलू की खेती जो है खास किया करते थे। और जो है और ये बुनाई बर्तन बनाने का की जो कला थी इनके पास थी, ठीक है। तो ये जो है इनकी विशेषताएं थी इंका लोगों की। क्या क्या विशेषताएं थी, एक तो ये पहाड़ों के बीच जो है इन्होंने सड़कें बनाई, कहाँ से कहाँ तक, तो इक्वेडोर से चिली तक अनेक सड़कें बनाई। दूसरे में क्या डाल सकते हैं आप कि जो है ये इन्होंने खेती की, कौन सी खेती की, सीढ़ीदार खेती। इन्होंने फसलें उगाई, कौन सी उगाई, आ, मक्का व आलू जैसी आलू की खेती की इन्होंने। और जो है ये इन्हें जो बुनाई और बर्तन बनाने की कला भी थी इनमें। तो ये सब जो है इनकी विशेषताएं हैं। अगला है आपका आठ नंबर वाला क्वेश्चन, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिए इनके आंसरों को, क्योंकि आठ नंबर क्वेश्चन जो होते हैं बहुत कम होते हैं और पूरी बुक में भी बहुत कम निकलते हैं, तो यही होता है कि रिपीट हो सकते हैं क्वेश्चन। तो चलते हैं खंड ख ग की तरफ। तो इसमें जो है चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको, और यहाँ पाँच है, तो यहाँ भी आपको जो है तीन प्रश्नों के उत्तर देने थे, इनमें चार है, मैंने चारों आंसर बताया है, इसमें भी मैं सारे बताऊंगा। तो पच्चीसवां है मेसोपोटामिया के उर नगर की विशेषताओं का वर्णन। तो मेसोपोटामिया की उर जो नगर है उनकी विशेषता बना बतानी है। तो जो नगर नियोजन पद्धति का वहाँ पर अभाव था, जैसे एक नगर बसाया जाता है कि नालियाँ हो, सड़कें हो, तो उस तरह नहीं बसाया गया था वहाँ पर, तो इनकी जो अभाव था, कमी थी, नगर नियोजन पद्धति की कमी, एक पॉइंट। दूसरे पॉइंट में इनकी जो गलियाँ होती थी वो सीधी नहीं होती थी जैसे आजकल हम देखते हैं, टेढ़ी मेढ़ी गलियाँ होती थी, संकरी गलियाँ होती थी। दो पॉइंट, घरों के भीतरी आंगन में नालियाँ, जो घर होते थे घरों के भीतर आंगन में नालियाँ, ये एक तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा, घरों की सफाई के बाद कचरा जो है बाहर नालियों में डाल देते थे। तो इनके पास जो है कचरा जो है किसी एक जगह पर रख स्थापित करने की वो भी नहीं थी, जानते नहीं थे उस समय, तो वो क्या करते थे, जो नालियों में ही वो कचरा डाल देते थे। ये हो गया आपका चौथा पॉइंट। पांचवा डाल सकते हैं आप खिड़कियों का अभाव, यानी जो वहाँ के घर थे उनमें जो है खिड़कियाँ नहीं थी। छठा डाल सकते हैं आप घरों के बारे में अंधविश्वास। घरों के बारे में क्या था, अंधविश्वास था कि ये ऐसे बनाए ऐसे बनाए, इनके बारे में। और जो नगरवासियों के लिए कब्रिस्तान, जो नगरवासी हुआ करते थे उनके लिए कब्रिस्तान था। तो ये सब कुछ विशेषता ही थी जो मेसोपोटामिया के उर नगर की विशेषता है।
नेक्स्ट है आपका चंगेज़ खान के सैन्य संगठन पर प्रकाश डालिए। तो चंगेज़ खान के बारे में आप सभी जानते होंगे, ये बहुत ही क्रूर शासक था और इसने बहुत लोगों की जान ली थी, बहुत लोगों की। तो इसके बारे में देखते हैं हम, सैन्य संगठन पर प्रकाश डालना है इनके। तो छब्बीसवां है आपका, इसमें आप पहला पॉइंट डाल सकते हैं, जो चंगेज़ खान था वो अपने समय का एक महान शासक था। एक ऐसे आप बना सकते हैं पॉइंट अगर आपको नहीं आता है, और जिसको आता है वो भी एक पॉइंट ऐसा डाले या भूमिका में ऐसा बनाए कि अच्छा लगे टीचर को, ठीक है। तो चंगेज़ खान की जो सैन्य सैनिक सैनिक के बारे में डाल बताना है, सैनिक के बारे में तो क्या थी उसकी जो सैनिक सैनिक शक्ति थी वो बहुत ही शक्तिशाली थी। उसके जो सैनिक थे वो दस हज़ार से अधिक थे, और जो उसकी सैनिक टुकड़ियाँ थी, जो एक पहले दस हज़ार से अधिक सैनिक थे। दूसरा पॉइंट में डाल सकते हैं आप, जो सैनिक टुकड़ियाँ थी उनके चार जो पुत्र थे चंगेज़ खान के, उसके अधीन था, ठीक है। और जो चंगेज़ खान था वो, और जो कुछ कुछ जो सैनिक होते हैं वो कुछ गिने चुने सैनिक सैनिक जो होते हैं वो कप्तानों के अधीन थे। और विश्वास विश्व विश्वास पात्र सैनिकों को आंडा सगा भाई कहकर सम्मानित करते थे। जो अगर जो कोई सैनिक होता था इनका जो विश्वास पात्र हो, कोई ऐसा काम किया उसने, तो उसको क्या है भाई भी कहता था, वो कभी भाई के समान मानते थे। और क्या चंगेज़ खान को जो है एक बहुत क्रूर शासक माना जाता है। और आप इसको ये सेना सैनिक में ये भी डाल सकते हैं विशेषताओं में कि जो इसकी सैन्य विशेषताओं में से एक सबसे जो अलग है, ये एक घुड़सवार जो है उस समय बहुत अच्छा था, और इसकी इसने जो है अपने सैनिकों को भी घुड़सवारी करना सिखाया और जो है युद्ध करने की कला बताई। तो ये सब पॉइंटों थे उसके। तो और सबसे बड़ी जो सैनिक शक्ति थी उस समय की चंगेज़ खान की थी, ये सब पॉइंट डाल सकते हैं आप इसमें। नेक्स्ट है आपका सत्ताईसवां, चौदहवीं सदी के संकट का विस्तार से वर्णन करें। चौदहवीं सदी का संकट के बारे में बताना है हमें। तो चौदहवीं सदी का क्या संकट था? जलवायु में परिवर्तन, एक पॉइंट, जलवायु में परिवर्तन हुआ था, एक पॉइंट। तेरह सौ पंद्रह से तेरह सौ सत्रह के बीच क्या आया? भयंकर अकाल आया, दूसरा पॉइंट। तीसरे पॉइंट में डाल सकते हैं आप, ऑस्ट्रिया और सर्बिया की चांदी की खानों के उत्पादन में कमी के कारण व्यापार प्रभावित। यानी क्या है, ऑस्ट्रिया और सर्बिया थी जो चांदों की चांदी की जो खाने थी उसके जो उत्पादन था उसमें बहुत भारी गिरावट आया, बहुत कमी आई। तो क्या हुआ उससे जो व्यापार उनका बहुत प्रभावित हुआ, बहुत नुकसान हुआ उनको। ये डाल सकते हैं आप। और डाल सकते हैं जो बीमारी होती है फ्लैग सी, फ्लैग फ्लैग जो बीमारी होती है, नहीं पता तो सुन लो, ये चूहे से फैलने वाली बीमारी होती है। और एक समय था जब चूहे की बीमारी, चूहा जो बहुत अधिक फैल गया था देश में, किसी एक देश में, तो वो दे वो जो चूहे थे व्यापार जो करते उसके माध्यम उसी के साथ साथ जो है चूहे दूसरे देश में आ गए और वो जो है बहुत बड़ी संख्या में जो चूहे फैल गए देशों में, उससे क्या हो गया, फ्लैग नामक जो बीमारी है वो बहुत ही बड़ी हो गई, बहुत बड़ा रोल अदा करती है ये इसमें। आ, कि चौदहवीं सदी के संकट का विस्तार से वर्णन करिए। इसमें जो है फ्लैग की बीमारी भी एक पॉइंट है। और एक पॉइंट आएगा, जनसंख्या में बहुत कमी हुई, इधर जनसंख्या में कमी हो गई, फ्लैग की बीमारी होगी तो जनसंख्या में कमी होगी, एक ये डाल सकते हैं आप। और आर्थिक मंदी, आर्थिक मंदी मतलब आर्थिकी बहुत उस समय जो आर्थिक बहुत मंदी चल रही थी यानी कम। तो ये सब पॉइंट थे जो आपकी जो चौदहवीं चौदहवीं सदी का जो संकट है, क्या क्या बताया मैंने, तो रिवीजन दोबारा से कर लेते हैं। जलवायु में परिवर्तन एक, दूसरा भयंकर अकाल आया था जो कि 1315 से 1317 के बीच आया, क्या हुआ। और तीसरा पॉइंट जो उत्पादन जो व्यापार होता था, तो एक व्यापार किसके बीच होता था, ऑस्ट्रेलिया और सर्बिया के बीच चांदी का व्यापार होता था, उसमें भी भारी गिरावट आई, तो जिससे क्या हो गया, व्यापार में भी प्रभावित हुआ, फ्लैग की बीमारी आई और आया जनसंख्या में कमी आई और आर्थिक मंदी। ये सब जो पॉइंट है आपके जो है सत्ताईसवां क्वेश्चन है, चौदहवीं सदी के संकट का विस्तार से वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है आपका अट्ठाईसवां क्वेश्चन, औद्योगिक क्रांति एक मिश्रित वरदान सिद्ध हुई, स्पष्ट कीजिए। औद्योगिक क्रांति जो है एक मिश्रित वरदान सिद्ध हुई, इसको स्पष्ट करना है। तो औद्योगिक क्रांति के आपको जो है सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव बताने हैं इसमें। तो देखते हैं सकारात्मक प्रभाव। तो इस औद्योगिक क्रांति से क्या हुआ, नई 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 मशीनों का आविष्कार हुआ, नई मशीनों का आविष्कार हुआ, एक पॉइंट। दूसरे पॉइंट, यातायात के नए साधनों का आविष्कार, यानी यातायात के साधन एक जगह से दूसरे स्थान पर जब हम जाते हैं तो किसी यातायात किसी गाड़ियों के माध्यम से जाते हैं तो उस जो गाड़ी है उसका भी जो है आविष्कार होने लग गया। विलासी वस्तुएं सस्ती कीमतों पर उपलब्ध, विलासी वस्तुएं वह वस्तुएं होती है जो बहुत कम उपलब्ध होती है और बहुत महंगी मिलती है, तो वो क्या होने लग गया, वो बहुत सस्ती मिलने लग गई। अगला पॉइंट डाल सकते हैं आप, कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी सुधार। कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी सुधार हो गया, कैसे? वहाँ पर जो है औद्योगिकरण से क्या हुआ, टेक्नोलॉजी विकसित हो, विकसित होने लगी, तो जो कृषि के औजार थे वो भी बनने स्टार्ट हो गए, तो उससे खेती अच्छी होने लग गई। और जो आप डाल सके एक और सकारात्मक प्रभाव में डाल सकते हैं बैंकिंग प्रणाली का विकास। जो बैंकिंग प्रणाली है उसका विकास होने लग गया, तो ये सकारात्मक प्रभाव थे इसके। नकारात्मक प्रभाव में क्या होगा कि ग्रामीण लोगों को रोजगार की तलाश में शहरों में आगमन, जो ग्रामीण के गांव के लोग थे उनको क्या है, रोजगार की तलाश में वह शहर में आने लग गए। दूसरे पॉइंट में डाल सकते हैं आप, शहरों में जनसंख्या के अत्यधिक दबाव के कारण आवास, शिक्षा, पेयजल एवं स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं शुरू हो गई। यानी जो जनसंख्या है वो नगरों में यानी शहरों में अत्यधिक दबाव पड़ने लग गया जनसंख्या से, तो क्या हो गया, पेयजल, खाने की वस्तुएं जो है इन पर जो है बहुत ही दबाव पड़ने लग गया और समस्या होने लगी, स्वास्थ्य संबंधी समस्या है। नेक्स्ट डाल सकते हैं आप नकारात्मक प्रभाव में स्त्री एवं बच्चों का शोषण, स्त्रियों एवं बच्चों का शोषण किया जाने लग गया, ये था। और जो है आपका नेक्स्ट है पॉइंट आपका है श्रमिकों के स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव, श्रमिक थे उनके स्वास्थ्य पर जो है दुष्प्रभाव पड़ने लग गया, ये था आपका एक पॉइंट। और, और भी आप डाल सकते हैं लघु व कुटीर उद्योग जो धंधे थे, पहले लघु उद्योग वही होते हैं जो छोटे स्तर पर किए जाते हैं या घर में किए जाते हैं, या कुटीर उद्योग वही छोटे स्तर पर करने वाले जो उद्योग थे ये सब, वो क्या है ठप पड़ गए, बिल्कुल बंद, बंद हो गए, धंधों की समाप्ति हो गई बिल्कुल। नेक्स्ट डाल सकते हैं आप समाज पूंजीपति एवं श्रमिक वर्ग में विभक्त, यानी समाज जो है दो वर्गों में बट गया औद्योगिक क्रांति के कारण, एक क्या, एक अमीर वर्ग, एक गरीब वर्ग। तो ये जो थे आपके सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उनतीसवां, आदि मानव किस प्रकार भोजन प्राप्त करता था? तो आदि मानव क्या करता था, भोजन प्राप्त कैसे करता था? तो वो क्या करेगा, शिकार करेगा, मछली पकड़ेगा, एक पॉइंट डाल सकते हैं आप, शिकार करना एक पॉइंट, मछली पकड़ना दो पॉइंट, संग्रहण करना तीन पॉइंट। तो ये सब जो पॉइंट है, और जो, अ, शिकार करना और जो पेड़ों से मिले फल उल उनसे भी जो है वो अपना करते थे, शिकार करते थे, जो संग्रहण मतलब यानी इकट्ठा करते थे, ये सब जो पॉइंट थे आदि मानव जो है भोजन प्राप्त करते थे यहाँ से। तो ये था। और जो आपका ये वीडियो, ये वाला जो क्वेश्चन है, ये वाले तो मैं बताऊँ, बता नहीं पाऊँगा, टाइम बहुत कम है, मेरे को अगली वीडियो बनानी है। और जो आपके इम्पोर्टेंट थे मैंने बता दिया, और मैप, मैप के लिए तो मैं अलग ही वीडियो बना दूंगा, तो उसे देख लेना आप। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे वीडियो को और कमेंट करके बताएं कि कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल का आइकन भी दबा दे ताकि जो आने वाले अपडेट्स है आपको मिल सके सबसे पहले। तो मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।